सब्सक्राइब कीजिए AQ Tech Hindi चैनल को और दबाईए इस बेल बटन को टेकनलोजी वीडियो सबसे पले देखने के लिए हलो फ्रेंड वेल्कम बैक टुमें चैनल दोस्तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाल हूँ दोस्तो शौमी फोन में MIUI 11 आने के बाद जो है एप ड्रिवर को आप्शन जो है रिमूफ हो गया है तो उस आप्शन को जो है फिर से कैसे एनेवल करना है तो वाज मैं आपको बताऊंगा दोस्तो इस वीडियो को एंड तक देखते रहे हैं सबसे पहले जो है यहाँ पर आप इसका थोड़ा सा वेट कर लेते हैं इसके बाद दोस्तो आपको जो है यहाँ पर डन के ओपर किलिक कर देना है होम स्क्रीन के ओपर आना है होम स्क्रीन के ओपर आने के बाद दोस्तो आपको जो है यहाँ पर प्लेश्टर में जाना है प्लेश्टर में जाने के बाद आपको जो एंस्टॉल कर लिए जै कोई कि शॉटककट में कर तो इस एक ओलो कर लीता हो अभी उसके बाद दोस्तों आपको जो है इस एक पुझ जो है यहां से ओपन करना है आप जो है यह आप यहां पर नीचे आकर जो है सिस्टम लॉंचर को में sounds U बिखनु जो है system launcher च Chicago कर सकते हैं、 जैसे के यहां पर मैं find out करने वाला हो सर्च कर कर तो आप यहां पर देख सकते है system launcher जो यहां पर आ गया ह आपको खिलीक करेवा है इसको और आपको खिलीक यहाँ पर system launcher उसके नीचे जो home screen है दोस्तो आपको जो है उसके ओपर click कर देना है उसके बाद आपको जो है यहाँ पर यह जो try का option है यहाँ पर इसके ओपर आपको जो है click कर देना है जो है मेरे पास जो app drawer है वो बिल्कुल change हो गया है तो दोस्तो इस तरीके से जो है आप app drawer को install कर सकते हैं अपनी Xiaomi phone में दोस्तो अगर आपको ये मेरा छोटा सा वीडियो पसंद आ तो please like करें, share करें और हमारे चैनल को subscribe करें बेना मत जाना मिलते हैं next वीडियो में